कैसे हैं दोस्तों? स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Education वाले M चैनल में। हम लोग आज Bihar civil court 2022 से 23 में जो फॉर्म फिलअप हुआ है उसके सिलेबस पर और प्रैक्टिस सेट पर आज हम लोग चर्चा करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज हम लोग लेकर आए हैं जो कि एग्जाम के दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है और new syllabus पर आधारित क्वेश्चन सब है। उससे पहले हम लोग एक सिलेबस समझ लेते हैं कि किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन आने की संभावना है। उससे पहले देख लेते हैं सिलेबस जो है चपरासी, इसे अर्दलीय या प्यून भी कहते हैं। जो हम लोग का एग्जाम होगा वो ऑफलाइन में होगा। उसके बाद देखते हैं कि हिंदी, अंग्रेजी, गणित, साक्षात्कार यानी चार आ गया है। इसमें हिंदी से जो क्वेश्चन आएंगे हम लोग को, हिंदी से पैंतीस क्वेश्चन आएंगे, अंग्रेजी से पंद्रह, गणित से पैंतीस, उसके बाद साक्षात्कार में पंद्रह नंबर के पूछे जाएंगे जो इंटरव्यू होंगे। ठीक है, तो ये हम लोग समझ गए मोटा मोटी। इससे पहले हम लोग आज देखते हैं हिंदी। हिंदी में पैंतीस क्वेश्चन आने की संभावना है। हम लोग आज सेट, प्रथम सेट लेकर आए हैं और इसको बनाने का प्रयास करते हैं। तो चलते हैं अपने प्रैक्टिस सेट की ओर। रहा दोस्तों अपना क्वेश्चन, हम लोग कम समय में एक सेट बनाने का प्रयास करेंगे। इससे पहले कि हम लोग स्टार्ट करें, आप लोग कमेंट में ज़रूर लिखिएगा कि आप लोग पैंतीस में कितने क्वेश्चन को सही किए हैं। तो चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। तो पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन रहा ये कि रिक्त स्थान को भरने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। शिक्षक दिवस पर छात्रों ने शिक्षक को पुस्तक डैश की। तो इसमें ऑप्शन चार है हस्तगत, प्रदान, भेंट और दान। तो पहला का आंसर हो जाएगा सी। क्या हो जाएगा? सी। और अगला चलते हैं भेंट। अगला क्वेश्चन है कृपाण का विलोम शब्द क्या होता है? तो चार ऑप्शन है कर्मठ, कठोर, सरल और दाता। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। क्या हो जाएगा? डी। क्या है? दाता। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, दिए गए शब्द के समानार्थी शब्द का चयन करें जो बाण है। तो इसका क्या होगा? नराचार, तनय, दहन, आगमन। क्या है? अगम। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ए, नराचार। ऑप्शन ये हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पंकज किसका पर्यायवाची शब्द है? पंकज किसका पर्यायवाची शब्द है? वस्त्र, किरण, कमल, आँख। तो क्या हो जाएगा? कमल। बहुत ही आसान क्वेश्चन है दोस्तों, आप लोग भी बनाते चलिएगा, कमेंट में लिखिएगा कितने क्वेश्चन सही हुआ। अगला क्वेश्चन है, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। तो इसमें सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी, अस्थायित्व। खून। अगला क्वेश्चन है छः नंबर, खून का घूंट पीना मुहावरे का सही अर्थ है अत्यंत क्रोधित होना, भयभीत होना, घृणा करना, गुस्सा पचा जाना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी, गुस्सा पचा जाना। अगला क्वेश्चन सात नंबर है, दिए गए वाक्य में रेखांकित अंश को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। मोहन के गए पर वह उठ बैठा। तो क्या है ऑप्शन चार क्या है? दौड़ने पर, मरने पर, जाने पर, उठने पर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, मोहन के जाने पर उठ बैठा। ठीक है, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए, अपने पास रखी हुई दूसरी की वस्तु। तो ऑप्शन चार क्या क्या है? धरनी, धरोहर, धनज्ञ, उसके बाद है धराऊ। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा डी, हम लोग किसी का धरोहर रखते हैं ना। अगला क्वेश्चन हो जाता है, इसको हटा दिया जाए दोस्तों। दिए गए शब्द का विलोम चुने। क्या है? जातीय। तो जातीय का विलोम क्या होगा? पहले ऑप्शन पढ़ लेते हैं, सजातीय, अजातीय, विजातीय, प्रजातीय। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा सी। क्या हो जाएगा? सी। क्या है? विजातीय। धन से संबंधित अगला क्वेश्चन है, रखने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। तो चार ऑप्शन है, संपत्ति शास्त्र, भौतिक, आर्थिक और अर्थशास्त्र। तो दस का आंसर हो जाएगा सी। क्या है? आर्थिक। क्या हो जाएगा दोस्तों? आर्थिक हो जाएगा। दस का आंसर हो जाएगा सी। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, ग्यारह नंबर, दिए गए वाक्य के किस भाग में त्रुटि है? उसने आवाज देकर पूछा। तो ऑप्शन चार क्या है? आवाज, उसने पूछा, देकर। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए। क्या हो जाएगा? ए, आवाज। अगला क्वेश्चन बारह नंबर देखते हैं, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। खेतों में मेरों से बनाए गए छोटे छोटे वर्गाकार या आयताकार भाग। तो चार ऑप्शन क्या है देख लेते हैं, क्यारी, नहर, परनाला, नाली। तो हम लोग खेतों में क्या बनाते हैं? अभी गेहूं का भी सीजन चल रहा है, तो हम लोग खेतों में क्या बनाए हैं? क्यारी। क्या बनाए हैं? क्यारी। अगला क्वेश्चन तेरह नंबर देखते हैं कि सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करिए। तेरह नंबर में क्या है क्वेश्चन? सही वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए। शूर्पणखा, शूर्पणखा, शूर्प, सुपोरनाखा, सुपनाखा। तो इसका आंसर नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चौदह नंबर क्या है? पसीना पसीना होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो देखते हैं ऑप्शन, भयभीत होना, प्यासा होना, शर्मिंदा होना, क्रोधित होना। तो इसका सिंपल सी आंसर हो जाएगा शर्मिंदा होना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न, अब देखिए प्रश्न पंद्रह से उन्नीस क्या है? दिए गए अनुच्छेद में कुछ शब्द हटा दिए गए हैं, दिए गए विकल्पों की सहायता से रिक्त स्थान भरे। प्रत्येक संख्या के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। तो हम लोग पढ़ते हैं अनुच्छेद क्या है। भारत के गांव डैश के मनोरथ स्थल है, वहाँ का निवासी प्रकृति की डैश में ही पल रहा है, परंतु डैश दृष्टि से पिछड़े हुए गांवों की स्थिति अत्यंत ही डैश है, क्योंकि वहाँ के लोग डैश पर निर्भर करते हैं। तो देखिए ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या बोल रहा है, गद्यांश में रिक्त स्थान एक के लिए सर्वाधिक उपयुक्त शब्द क्या होगा। देखिए तो भारत के गांव डैश के मनोरथ पर स्थित है, शहर पे प्रकृति, राज्य, उसके बाद त्रिलोक। तो क्या है, प्रकृति के मनोरथ स्थल पर स्थित है, तो क्या हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन क्या है, सोलह नंबर, गद्यांश के रिक्त स्थान के डैश के लिए दो के लिए सर्वाधिक उपयुक्त शब्द होगा। तो देखिए क्या है, बोल रहा है वहाँ के निवासी प्रकृति डैश में ही पल रहा है। क्या पल रहा है, गोद में, साथ में, छाँव में, हाथ में। तो क्या हो जाएगा, प्रकृति के गोद में पल रहा है। अगला क्वेश्चन सत्रह नंबर है, तीन नंबर के लिए भरना है। क्या तीन नंबर बोल रहा है, में ही पल रहा है परंतु डैश दृष्टि से पिछड़े हुए है। क्या चीज़ से है, डैश डैश दृष्टि से पिछड़े हुए है। तो सत्रह का आंसर क्या है, शारीरिक दृष्टि से, आर्थिक दृष्टि से, मानसिक दृष्टि से, राजनीतिक दृष्टि से। तो आर्थिक दृष्टि से क्या है, पिछड़े हुए है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है अठारह नंबर, क्या है, गद्यांश के रिक्त स्थान, गद्यांश के रिक्त स्थान चार के लिए सर्वाधिक उपयुक्त शब्द होगा। ऑप्शन पहले पढ़ लेते हैं क्या है, स्तरीय, संपन्न, कठिन और दयनीय। तो अठारह का आंसर हो जाएगा डी, क्या है, दयनीय, क्योंकि क्या बोल रहा है चार नंबर में पिछड़े हुए गांवों की स्थिति अत्यंत ही दयनीय है। ठीक है, उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, रिक्त स्थान की पाँच के लिए बोल रहा है। तो पहले क्वेश्चन पढ़िए, क्योंकि वहाँ के लोग, देखिए क्या बोल रहा है यहाँ से देखिए, क्योंकि वहाँ के लोग डैश पर ही निर्भर करते हैं। क्या चीज़ है, पंचायत, प्रकृति, कृषि और क्या है, नीचा सरकार। तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा जाएगा सी, क्या हो जाएगा, उन्नीस के सी हो जाएगा दोस्तों, उन्नीस के ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नीचे नहीं टिक लग रहा है, लेकिन ऑप्शन नंबर सी है कृषि, क्योंकि गांव के लोग कृषि पर निर्भर करते हैं। तो ये हो गया। अगला चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग। हाँ, तो बीस नंबर हम लोग क्वेश्चन रहा, जिसके दस आनन है, वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखिए। तो क्या है, कवि दिनकर, बी में है राम, सी में है दशानन कबीर। तो सबके पास है दशानन है, तो दशानन हो जाए, जिसके दस आनन है दशानन हो जाएगा। इसमें हम लोग ब्रश ले लेते हैं, हम्म, तो क्या हो जाएगा, दशानन। अगला क्वेश्चन इक्कीस नंबर क्या बोल रहा है, उस विकल्प का चयन कीजिए जो नीचे दिए गए मुहावरे का अर्थ रख व्यक्त करता है। तो आपने क्या है, आपे में आना, ठीक है, तो इसका क्या ऑप्शन है? होश में आना, काबू में न रहना, बेहोश हो जाना, बहुत गुस्से में आना। तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए, होश में आना। अब बाईस नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या है, दिए गए शब्द के विलोम शब्द का चयन करें। आसक्त का विलोम शब्द क्या होगा? विरक्त, विस्तृत, अनासक्त, सख्त। तो क्या हो जाएगा? अनासक्त। अगला क्वेश्चन तेईस नंबर क्या है, दिए गए शब्द के समानार्थी का चयन करें। कोयल है, ठीक है, तो कोयल का क्या होगा? मुरारी, अनंग, वसंत दूत, स्वांत। के वसंत, वसंत में आता है कोयल, तो सिंपल लगा सकते हैं हम लोग क्या, वसंत दूत। अगला क्वेश्चन चौबीस नंबर क्या है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है दोस्तों, आप लोग भी वीडियो को रोककर क्वेश्चन ऑप्शन कितना सही कर रहे हैं कमेंट में जरूर कीजिएगा। चौबीस नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, दिए गए शब्द के विलोम शब्द का चयन करें। स्वल्पायु का क्या होगा विलोम शब्द? अवस्था, चिरायु, दीर्घ, अल्पायु। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा चौबीस के बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी वाले शब्द को पहचानिए। तो क्या है ऑप्शन पहले देख लेते हैं। ज्योतिषी, डारधीची, ताज्जुब, दशहारा। तो पच्चीस के आंसर हो जाएगा बी, डारधीची। छब्बीस नंबर देखते हैं, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाले शब्द को पहचानिए। क्या है? शुद्ध वर्तनी वाले शब्द को पहचानना है। तो छब्बीस के शुद्ध वर्तनी वाले शब्द क्या हो जाएगा? कारीगर। क्या है इसमें से? कारीगर। अगला क्वेश्चन देखते हैं सत्ताईस नंबर, ठीक परिणाम देने वाला वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द होगा। क्या होगा? सत्ताईस का आंसर हो जाएगा सी। क्या हो जाएगा? फलदायी। क्या हो जाएगा? फलदायी। दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए, बिना वेतन के काम करने वाला क्या होता है? तो इसका चार ऑप्शन है दोस्तों, वैतानिक, अवैतानिक, उसके बाद अपेय, भुगतान विहीन। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा बी। क्या है? अवैतनिक। क्या हो जाएगा? अवैतनिक। उसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन, नलीन किसका पर्यायवाची शब्द है? उनतीस नंबर बोल रहा है, तो ऑप्शन देखते हैं क्या है, कपड़ा, जल, कमल, स्वर्ण। क्या है? तो उनतीस का ऑप्शन हो जाएगा सी। उसके बाद है, सॉरी दोस्तों, उनतीस का ऑप्शन नंबर सी है, उनतीस का ऑप्शन नंबर सी हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कांटों पर लोटना इस मुहावरे का उचित अर्थ क्या होगा? तीस नंबर बोल रहा है, तो ऑप्शन क्या है? संकट में डालना, बाधा दूर होना, बेचैन होना। तो कांटों पर लेटना का होता है बेचैन होना। देखिए दोस्तों ऑप्शन सी है, क्या है? ऑप्शन सी है। यहाँ देखते हैं, ठीक नहीं लग रहा है लेकिन है ऑप्शन सी है दोस्तों। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है, तीस तक हम लोग कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो इकतीस नंबर क्वेश्चन हम लोग का दोस्तों आ गया, सरोज का संधि विच्छेद क्या होगा? तो इकतीस का ऑप्शन नंबर आंसर है डी, सरह जोड़ जा। ठीक है, बत्तीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या है, अन्वेषण का संधि विच्छेद क्या होगा? ठीक है, तो बत्तीस का आंसर नंबर हो जाएगा सी, अनुजोड़ एसन। तैतीस नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं क्या है, हिंदी भाषा का जन्म हुआ। ठीक है, क्या है, लौकिक संस्कृत से, पाली प्राकृत से, मागधी अपभ्रंश से, वैदिक संस्कृत से। तो इसका तैतीस का ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, पाली भाषा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से यौगिक शब्द कौन है? चौंतीस नंबर क्या बोल रहा है, यौगिक शब्द कौन है? लंबोदर, पुत्र, पाठशाला, गाय। तो इसका ऑप्शन नंबर चौंतीस का बी हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं पैंतीस नंबर, निम्नलिखित में से यौगिक शब्द कौन है? ये भी यौगिक ही पूछ रहा है। तो काम है राजपुत्र, पंकज और कमल। तो क्या हो जाएगा पैंतीस का आंसर बी। दोस्तों ये रहा हम लोग का हिंदी का एक सेट पैंतीस क्वेश्चन, बहुत ही आसान क्वेश्चन था जिसको हम लोग बनाए ने बनाए हैं। फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास में अगला सेट लेकर आएंगे और ऐसा ही कम समय में प्रयास करेंगे बनाने का और समझने का, ताकि हम लोग एग्जाम आसानी से पास कर सके, अपना एक एक सीट हम लोग खुद ले सके। धन्यवाद। वीडियो देखने के लिए मेरा प्रयास कैसा रहा कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।